आगे बटते हैं और बात करेंगे दोसा की दोसा से इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां नवजात की संग्दिक दमौत के मामले में बड़ा अपडेट इस वक्त सामने आया है नवजात की मा के खिलाफ हत्या का केस दर्ज हुआ है ससुर अब्दुल मनान ने दर्ज कराई है रिपोर्ट और पानी के हौद में मिला था नवजात का शव दोसे ज्यादा आउलाद नहीं चाहती थी आरोपी मा और गर्बबती होने पर चाहती थी गर्बपात जन्म से ही बड़ा अपडेट सामने आ गया है नवजात की मा के खिलाफ हत्या का केस दर्ज हुआ है ससुर अब्दुल मनान ने दर्ज कराई है ये रिपोर्ट और पानी के हौद में मिला था नवजात का शव दोसे ज्यादा आउलाद नहीं चाहती थी आरोपी मा और उसी के खिलाफ हत्या का केस धर्ज हो गया है घर्वरती होने पर जाती थी गर्वपाथ और इस वक्त हमारे सयोगी लक्षम अंट हमारे साथ जुड़े हुए हैं लक्षम कांत अब आरोपी के खिलाफ हत्यारी मा के खिलाफ केस बीडर्ज हो गया है पूरी बिल देला देने वाले जो वारगात है काभी समुगीन वारगात है इसमें परिवार गिया है उसके तरह से बेत होगानी मौड़ के सुऽति ज़ति है और गूरागी तरह से पूरु रूपत करत में की जो आपyorsun जो तरह से दर्ज करवाया है पूरा जो घटना करम जिस तरह से हमारे पूरे परिवार के लोगों से बात हुई है, उनका ये कहना था कि जो आरोपी यास्कुई है, वो मेरे चाहती थी, तो उसको तीसी अवलाद हो और जो भी बच्ची हो, यानि कि बालिका हो, तो वो इस चीज से लगातार इस चीज को ल जाने के जो गड़्धा जो बेस्मेंट बना हुआ था, उसमें दूबो बच्चे और उसकी हत्या किया और इस पूरे मामले में हत्ता का मामला दर्ज कर दिया जया है, ससुर की तरफ से जो है आरोपी बहु के सलाफ मामला दर्ज होआ है, पुलिस जो है वो जो बालिका है, जन्म हुआ था उसके शवका पोश्ट माइटम करवा रही है और पूरे मामरे की तैकी का चलिए शुक्रिया पैस जानकारी के लिए